नमस्कार दोस्तों, स्वागत है एक बार फिर से आपका मेरे online nursing knowledge YouTube channel पर। जैसा कि प्रीवियस क्लासों में मैंने neurological डिसऑर्डर्स में से काफ़ी टॉपिक करवा दिए हैं, तो आज का अपना टॉपिक है cerebral palsy. Neurological disorders में से मेन टॉपिक है cerebral palsy. तो प्लीज़ वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करके मेरे चैनल पे सदस्यता लें ताकि आपको मेरे न्यू नोटिफिकेशन टाइम से मिल सके, और प्लीज़ ज़्यादा से ज़्यादा चैनल को शेयर करें। तो चलिए बढ़ते हैं हम टॉपिक की तरफ। तो अपने बात करें cerebral palsy की, तो पाल्सी का वर्ड मीनिंग क्या होता है? पैरालिसिस। पैरालिसिस मीन्स कंप्लीट और partial loss of muscle function. ठीक है, तो हम इसके डेफिनेशन की बात करें तो it is a non progressive and non curable disease. ठीक है, तो cerebral palsy जो है वो नॉन प्रोग्रेसिव है और नॉन क्यूरेबल है, मतलब ये क्योर नहीं हो सकती है। ठीक है, एक बार हो जाती है तो ये क्योर नहीं हो सकती है। इस कंडीशन में, cerebral palsy की कंडीशन में क्या होता है, जो ब्रेन का पिरामिडल और एक्स्ट्रा पिरामिडल जो पार्ट है, जो ब्रेन के सॉरी जो बॉडी के मूवमेंट्स को कंट्रोल करता है, वो इस कंडीशन में इन्वॉल्व होता है। ठीक है, in this brain area damage, ठीक है, ब्रेन एरिया डैमेज कौन से, पिरामिडल और एक्स्ट्रा पिरामिडल, जो कि ब्रेन, जो कि बॉडी के मूवमेंट्स को कंट्रोल करते हैं, पोस्चर को मेंटेन करते हैं और बॉडी के बैलेंस में हेल्प करते हैं, वो पार्ट्स डैमेज हो जाएंगे, उसकी वजह से जो कंडीशन उत्पन्न होगी उसे हम कहेंगे cerebral palsy. ठीक है, उसे हम कहेंगे cerebral palsy. नेक्स्ट मैं इसके रेट रेशियो की बात करूं तो 1.5 से 4 जो चिल्ड्रन है पर हजार चिल्ड्रंस में से अफेक्टेड होते हैं। ठीक है, हजार चिल्ड्रंस में से 1.5 टू 4 जो चिल्ड्रन है वो वर्ल्ड वाइड cerebral palsy की कंडीशन से अफेक्ट होते हैं। ठीक है, चलिए नेक्स्ट हम बढ़ते हैं इसके कॉजेज की तरफ। तो इसके कॉजेज की मैं बात करूं तो इसके कॉजेज को हमने दो भागों में डिवाइड किया है ताकि हम अच्छे से इसको समझ सकें। फर्स्ट वन पेरीनेटल पीरियड और दूसरा पोस्टनेटल पीरियड। ठीक है, तो पेरीनेटल पीरियड कौन सा होता है? ड्यूरिंग इंट्रा यूट्राइन लाइफ वाला। ठीक है, जो जब बच्चा यूट्र, यूट्रस में प्रेजेंट है उस टाइम का जो ड्यूरेशन होता है उसे हम पेरीनेटल पीरियड कहते हैं। और पोस्टनेटल पीरियड कौन सा होगा कि जो बच्चा है वो एक्स्ट्रा यूट्राइन लाइफ में आ गया, मतलब आउटर वर्ल्ड में आ चुका है, उसके बाद का जो पीरियड होता है उसे हम पोस्टनेटल पीरियड कहते हैं। तो पेरीनेटल पीरियड के दौरान हाइपोक्सिया की कंडीशन हो जाए तो ये मोस्ट कॉमन कॉज है। हाइपोक्सिया की कंडीशन जैसे कि प्लासेंटा के अंदर किसी भी प्रकार का कोई इश्यू हो जाए, प्लासेंटा सेपरेट सप्रेस हो जाए तो उस कंडीशन में क्या होगा, बच्चे को ऑक्सीजन प्रॉपर नहीं मिल पाएगा और वो लीड कर सकता है cerebral palsy की कंडीशन को। दूसरी मैं बात करूँ रेडिएशन एक्सपोजर की, कि ठीक है मदर अगर किसी भी प्रकार के रेडिएशन एक्सपोजर में आई है तो लीड कर सकता है cerebral palsy को। मैटरनल इन्फेक्शन में, जैसे कि टॉर्च इन्फेक्शन में रूबेला जो है वो कोज कर सकता है बच्चे में cerebral palsy की कंडीशन को। चलिए दूसरी तरफ हम बढ़ते हैं पोस्टनेटल पीरियड। तो पोस्टनेटल पीरियड में भी मोस्ट कॉमन कोज होता है वो हाइपोक्सिया होता है cerebral palsy को कोज करने का, ठीक है। दूसरी मैं बात करूं हेड इंजुरी, अगर हेड इंजुरी हो गई है किसी भी कारणवश तो उस कंडीशन में ब्रेन का कोई भी पार्ट डैमेज हो जाएगा और वो cerebral palsy को लीड करेगा। और इसमें एक और ऐड कर सकते हैं हम, अगर ब्रेन में किसी भी प्रकार का इन्फेक्शन भी हो गया है तो वो भी cerebral palsy को लीड कर सकता है। चलिए नेक्स्ट हम इसके मेन पोर्शन की तरफ बढ़ते हैं, टाइप्स। ठीक है, cerebral palsy को हमने चार मेन टाइप्स में डिवाइड किया है। ठीक है, तो सबसे पहले हम बात करते हैं स्पास्टिक cerebral palsy की। तो स्पास्टिक cerebral palsy है वो मोस्ट कॉमन टाइप है cerebral palsy का, ये 70% केसेस में पाया जाता है। ठीक है, 70% केसेस में स्पास्टिक cerebral palsy जो है वो पाया जाता है। अब इसमें हम देखते हैं कि स्पास्टिक cerebral palsy में होता क्या है। जी देखिए, स्पास्टिक cerebral palsy में क्या होता है कि जो अपर मोटर न्यूरॉन है, अपर मोटर न्यूरॉन जो कि किसमें प्रेजेंट होता है, सेरिब्रल कॉर्टेक्स में। ठीक है, सेरिब्रल कॉर्टेक्स में जो प्रेजेंट अपर मोटर न्यूरॉन है उसमें किसी लीजन की वजह से, कोई लीजन हो जाता है, उसकी वजह से क्या होगा, इसमें गाबा की डेफिशिएंसी हो जाएगी। ठीक है, ये गाबा जो है गामा अमाइनो ब्यूटारिक एसिड एक इनहिबिटरी न्यूरोट्रांसमीटर है, उसको ये रिसीव नहीं कर पाएंगे। ठीक है, तो रिसीव नहीं कर पाएंगे तो इसकी वजह से क्या होगा कि इसका जो ये हाइपर एक्साइटेड हो जाएंगे, upper motor neurons hyper excited हो जाएंगे और इसको इनको इनहिबिट करने के लिए गाबा वहां पे प्रेजेंट नहीं होगा, तो ये क्या करेंगे, ओवर प्रोडक्शन कर देंगे, एक्सेसिव प्रोडक्शन कर देंगे इलेक्ट्रिकल इंपल्सेस का। ठीक है, due to deficiency of gamma aminobutyric acid जो इनहिबिटरी न्यूरोट्रांसमीटर है in the upper motor neurons produce excessive electrical impulses. ठीक है, upper motor neurons excessive electrical impulses produce कर देंगे, उनको इनहिबिट करने के लिए वहां पे गाबा इनिबिटरी न्यूरोट्रांसमीटर प्रेजेंट नहीं होगा और उस कंडीशन की वजह से क्या होगा, उस पेशेंट में हाइपरटोनिया की जो कंडीशन है वो देखने को मिलेगी। कौन सी कंडीशन देखने को मिलेगी? हाइपरटोनिया की कंडीशन वहां पे देखने को मिलेगी। चलिए इसके हम साइन एंड सिम्टम्स की बात करें। स्पास्टिक जो स्पास्टिक जो cerebral palsy है इसके साइन एंड सिम्टम्स की मैं बात करूं तो इसमें एपिस्थोटोनस पोजीशन या फिर एपिस्थोटोनस पोस्चर हम कह सकते हैं वो यहाँ पे देखने को मिलती है। वो कौन सी होती है? जैसा कि ये पेशेंट का हेड है, ठीक है, और ये नेक और मिडल जो पार्ट है वो इस तरीके से उठ जाता है और एक आर्क जैसा स्ट्रक्चर बना लेता है, ठीक है, इस तरीके से बेड से उठ जाता है और आर्क जैसा स्ट्रक्चर बना लेता है। इस पोजीशन को हम बोलते हैं एपिस्थोटोनस पोजीशन और ये cerebral palsy की कंडीशन में देखने को मिलता है। दूसरी इसमें एक मेन साइन होता है सीजर गेट या फिर स्पास्टिक गेट, ठीक है, सीजर गेट या फिर स्पास्टिक गेट। इस कंडीशन में क्या होता है, क्योंकि जो मसल्स है वो एक्सेसिव न्यूरोट्रांसमीटर की वजह, एक्सेसिव इलेक्ट्रिकल इंपल्सेस की वजह से क्या हो गई है, रिजिड हो गई है, ठीक है, तो उस कंडीशन में स्पास्टिक गेट हमें देखने को मिलेगा पेशेंट में। नेक्स्ट मैं बात करूं, इसमें पैरालिसिस देखने को मिलता है, जैसे कि डिस्प्लेजिया, मोनोप्लेजिया, पैराप्लेजिया और हेमिप्लेजिया की कंडीशन भी स्पास्टिक cerebral palsy में देखने को मिलती है। चलिए दूसरी तरफ हम बात करते हैं दूसरे टाइप की। तो दूसरे टाइप की मैं बात करूं डिस्काइनेटिक और एथेटॉइड cerebral palsy. ये सेकंड मोस्ट टाइप है cerebral palsy का। 25% केसेस में ये देखने को मिलता है। चलिए इसके अंदर क्या होता है, जो ब्रेन की बेसल गैंग्लिया है, ब्रेन की बेसल गैंग्लिया है वो अफेक्ट होती है, ठीक है, उसमें किसी भी प्रकार का डैमेज हो जाएगा। और बेसल गैंग्लिया है उसका नॉर्मली फंक्शन क्या होता है, कंट्रोल बॉडी मूवमेंट। यह बेसल गैंग्लिया क्या करती है, बॉडी के मूवमेंट्स को कंट्रोल करती है और उसमें अगर किसी भी प्रकार के डैमेज की वजह से क्या हो जाएगी, कोई खराबी हो जाएगी, तो उस कंडीशन में क्या होगा, साइन एंड सिम्टम्स में हमें क्या क्या देखने को मिलेगा, स्लो वर्म लाइक मूवमेंट देखने को मिलेगा और डिस्टोनिया हमें देखने को मिलेगा। डिस्टोनिया क्या होता है, A abnormal state of muscle tone, ठीक है। इसमें मसल्स जो है वो प्रॉपर, जो नॉर्मल फंक्शन करती है वो नहीं कर पाती है, अबनॉर्मली फंक्शन करने लग जाती है, ठीक है। थर्ड टाइप की हम बात करें, थर्ड टाइप का नाम क्या है? अटेक्सिक cerebral palsy, ठीक है। अटेक्सिक cerebral palsy है वो रेयरली देखने को मिलती है, फाइव परसेंट ऑफ केसेस में ये देखने को मिलती है। अब अटेक्सिक cerebral palsy की मैं बात करूं तो इस प्रकार की cerebral palsy में ब्रेन का सेरिबेलम पार्ट जो है वो डैमेज होता है, ठीक है। ब्रेन का सेरिबेलम जो पार्ट होता है जो पीछे की तरफ स्थित होता है वो डैमेज होता है। सेरिबेलम का हम यहाँ पे बात करें तो इसका मेन फंक्शन होता है विजन का और दूसरा बॉडी इक्विलिब्रियम का। तो यहाँ पे अगर सेरिबेलम डैमेज होगा तो वो रिस्पॉन्सिबल होगा मसल कोऑर्डिनेशन के लिए, और इस प्रकार की cerebral palsy में हमें जो साइन सिम्टम देखने को मिलेगा वो क्या मिलेगा? Child can not maintain posture and balance. इस प्रकार की कंडीशन में जो चाइल्ड है वो अपनी बॉडी की पोस्चर को और अपनी बॉडी के बैलेंस को मेंटेन नहीं कर पाएगा, ठीक है, अबनॉर्मल हो जाएगा। लास्ट वन हम बात करें मिक्स्ड cerebral palsy की, तो मिक्स्ड cerebral palsy में दो प्रकार की cerebral palsy को इन्वॉल्व करते हैं। First one spastic cerebral palsy और दूसरी अथ, अथ, अथेटोइड cerebral palsy, ठीक है। इस प्रकार की cerebral palsy में अटेक्सिक cerebral palsy को हम इन्वॉल्व नहीं करेंगे, दो ही cerebral palsy को हम इन्वॉल्व करेंगे। चलिए नेक्स्ट हम इसके बात करते हैं डायग्नोसिस की। तो डायग्नोसिस की बात करें तो इसमें फिजिकल एग्जामिनेशन करेंगे, सीटी स्कैन, एमआरआई करेंगे। अब जैसा कि फिजिकल एग्जामिनेशन कोई स्टूडेंट ये क्वेश्चन कर सकता है, फिजिकल एग्जामिनेशन में हम इसमें कैसे अपन अनुमान लगा सकते हैं कि cerebral palsy है। तो फिजिकल एग्जामिनेशन में अगर पेशेंट में किसी भी प्रकार का पैरालिसिस हुआ है, ठीक है, मसल रिजिडिटी हुई है, मसल स्पाज्म हुई है, तो वो सब कंडीशन हम फिजिकल एग्जामिनेशन के थ्रू देख सकते हैं, ठीक है। बॉडी मूवमेंट्स करवा के, ठीक है, बच्चे को चला के उसकी बॉडी का कंट्रोल उस पर हो रहा है कि नहीं हो रहा है, वो सारी कंडीशन फिजिकल एग्जामिनेशन में इन्वॉल्व करी जाएगी। चलिए नेक्स्ट हम इसके मैनेजमेंट की बात करते हैं। तो ये जो हमारी कंडीशन है cerebral palsy, ये नॉन क्यूरेबल है, मतलब ये क्योर नहीं हो सकती। तो इस कंडीशन में हम ज़्यादा कुछ नहीं कर सकते, हम सिर्फ सपोर्टिव केयर ही उसको प्रोवाइड कर सकते हैं बच्चे को, ठीक है। तो by multi disciplinary team improve the quality of life, जो अपना चिल्ड्रन है उसकी जो लाइफ है उसकी क्वालिटी को इम्प्रूव करना है, ज़्यादा हम उसमें कुछ कर नहीं सकते।
तो इस टीम में कौन कौन इंक्लूड होंगे? फिजियोथेरापिस्ट, न्यूरोथेरापिस्ट, स्पीच थेरापिस्ट, ठीक है, ऑक्यूपेशनल या फिर एजुकेशनल थेरेपिस्ट, ये सब मिलके जो अपने चिल्ड्रन है उसकी क्वालिटी को इम्प्रूव करने में हेल्प करेंगे। चलिए लास्ट दूसरे हम बात करें, हम क्या प्रोवाइड करेंगे उसको, मसल रिलैक्सेंट प्रोवाइड करेंगे, क्योंकि उसमें मसल्स रिजिडिटी प्रेजेंट है बच्चे में, तो उस कंडीशन में मसल्स को रिलैक्स करने के लिए हम डाइजेपाम या फिर बेक्लोफेन जो मेडिसिन है वो प्रोवाइड करेंगे ताकि उसकी मसल्स रिलैक्स हो सके। नेक्स्ट लास्ट में बात करूं कि इन के in the case of ataxic cerebral palsy, अगर अटैक्सिक cerebral palsy की कंडीशन है तो उस कंडीशन में हमें जो चिल्ड्रन के आसपास कोई शार्प ऑब्जेक्ट प्रेजेंट है तो उसको रिमूव कर देना है, हटा देना है वहां से, नहीं तो वो क्या करेगा, या तो खुद को हार्म पहुंचाएगा या फिर जो केयर टेकर है उसका उसको हार्म पहुंचा सकता है, क्योंकि उसकी जो मसल्स है उस पर कंट्रोल नहीं हो पा रहा है, वो इनवॉलंटरी कंट्रोल हो रहा है, तो वो उस कंडीशन में किसी को भी हार्म पहुंचा सकता है। तो यहाँ पे अपना टॉपिक कंप्लीट होता है। नेक्स्ट आप कौन से टॉपिक की क्लास लेना चाहते हैं प्लीज़ वीडियो में कमेंट करके बताएं मुझे, और प्लीज़ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। और thank you for watching my video. Stay home, stay safe, अपना ध्यान रखें, अपनी फैमिली का ध्यान रखें और अपनी स्टडी को कंटिन्यू रखें। धन्यवाद।